नमस्कार, VKB news के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
दोस्तो के बीच विवाद में हुई एक की हत्या, नंदनवन पुलिस स्टेशन की घटना। गणेशपेठ पुलिस स्टेशन में पीड़िता के साथ अत्याचार का मामला आया सामने। शादी का झांसा देकर आरोपी ने किया शारीरिक अत्याचार। और पदोन्नति के आरक्षण रद्द करने के लिए महाविकास आघाड़ी सरकार दोषी, भाजपा नेता धर्मपाल मेश्राम ने लगाया आरोप।
और अब खबरें विस्तार से। नागपुर के नंदनवन पुलिस स्टेशन के अंतर्गत शराब के विवाद में एक युवक की हत्या का मामला सामने आया है। मिली जानकारी के मुताबिक मृतक और आरोपी दोनों दोस्त बताए जा रहे हैं, जिनके बीच हुए विवाद से वारदात हुई।
नागपुर के नंदनवन पुलिस स्टेशन के तहत दो दोस्तों में हुए किसी विवाद के चलते एक दोस्त ने दूसरे दोस्त की जान लेने का मामला सामने आया है। घटना केडीके कॉलेज के सामने की बताई जा रही है, जहां आकाश गौर नामक आरोपी अपने दोस्त तुषार के साथ शराब पी रहा था, जिनके बीच हुए विवाद में दोनों के बीच झगड़ा हुआ और केडीके कॉलेज के पास आकर आकाश गौर ने तुषार को चाकू मार दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। घटना मंगलवार शाम की है, जिसका पता पुलिस को बुधवार सुबह पता चला।
ॲक्च्युली काल रात्रीची घटना आहे, ते आपल्याला आज सकाळी समजली. यामध्ये असं झालेलं आहे की जो आरोपी आहे आकाश गौड नावाचा तरुण मुलगा आहे, त्याचाच एक मित्र तुषार याची हत्या झालेली आहे. हा जो तुषार आहे आणि हा आकाश आहे ते सोबतच बसलेले होते. व्यंकटेश नगर या एरियामधल्या एका फ्लॅटवर त्यांनी दारू पिली. त्याच्यासोबत राम अवस्थे नावाचा अजून एक मुलगा होता. तर काहीतरी गाणे वाजवण्यावरून त्यांचा वाद झाल्याच्या नंतर दारू पिलेला असल्यामुळे त्यांच्यामध्ये बाचाबाची झाली. त्यानंतर तिथून ते तिघे एका स्पॉटवर आलेले नंदनवन हद्दीतल्याच केडीके कॉलेजजवळच्या. आणि त्या ठिकाणी ह्या आरोपीच्या घराजवळ त्यांचा पुन्हा वाद झाला. मग त्यांनी घरून चाकू आणून चाकूने जाऊन स्टॅबिंग केलेलं आहे त्या मयतला आणि त्यानंतर मेडिकल हॉस्पिटलमध्ये ते स्वतःच घेऊन गेलेले आहेत. परंतु उपचारादरम्यान त्याचा आता सकाळी मृत्यू झाला. त्यानंतर आपल्याला ती खबर मिळालेली आहे. आरोपी जो आकाश गौड नावाचा तरुण आहे त्याच्यावर ऑलरेडी 2 गुन्हे दाखल आहेत. ते कोतवालीमध्ये एक गुन्हा दाखल आहे त्याच्यावर, एक्स्टॉर्शनचा आणि त्या व्यतिरिक्त त्याच्यावर एक गुन्हा सक्करदरामध्ये पण रायटिंगचा एक गुन्हा दाखल आहे. तो आणि हा जो आरोपी आहे आकाश गौड यांच्यामध्ये बाचाबाची झाली की काहीतरी गाण्याचा सिंगर कोण आहे याच्यावरून त्यांचा वाद झाल्याच्या नंतर हा जो आकाश आहे तो त्या रामला तू बैलबुद्धी आहे, तेरे को कुछ समजता नाही वगैरे असं बोलला. आणि तो जो राम अवस्थी आहे तो एज्युकेटेड आहे, तो ITC कंपनीमध्ये जॉब करतो. मग तो त्याला म्हटलं की तुझी लायकी नाही, मला कसं काय बैलबुद्धी म्हणतो वगैरे, असं त्यांचं सुरुवातीचं कारण आहे वादाचं. आणि त्यानंतर मध्ये हा तुषार पण त्यांच्यासोबत होता, तो त्यांच्या भांडणामध्ये पडला आणि त्या आकाशने त्या तुषारवर चाकूने वार केलेला आहे, अशी प्राथमिक माहिती आम्हाला मिळालेली आहे. हा फ्लॅट जो आहे तो त्यांच्या मित्रांचाच होता, त्यांनी तो रेंटवर घेतलेला होता. त्याच्याबद्दल डिटेल्स आम्ही अजून घेतो आहे, परंतु तात्पुरतं त्या ठिकाणी ते गेलेले होते. फक्त दारू प्यायला कुठे बसायचं तर बुवा फ्लॅटवर बसू या कारणाने ते तिथे गेलेले होते. बाकी तो फ्लॅटचे मालक आहेत किंवा ज्यांच्या नावाने तो फ्लॅट भाड्याने घेतलेला आहे वगैरे, त्यांचा या प्रकरणाशी काही संबंध.
नागपुर के गणेशपेठ पुलिस स्टेशन के तहत एक महिला को शादी का झांसा देकर उसके साथ अत्याचार करने का मामला सामने आया है, जहां महिला की शिकायत गणेशपेठ पुलिस ने दर्ज की है। गणेशपेठ पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक पीड़ित महिला भंडारा की रहवासी बताई जा रही है, जिसका फेसबुक के माध्यम से आरोपी समाधान पवार, जो मुंबई का रहवासी है, उससे दोस्ती हुई। देखते ही देखते दोस्ती प्यार में बदल गई और आरोपी ने पीड़िता के साथ शादी के कस्मे वादे भी किए। इसी बीच आरोपी समाधान पवार नागपुर आया और उसने पीड़िता से गणेशपेठ परिसर में किसी होटल में शारीरिक संबंध बनाए। इस आधार पर गणेशपेठ पुलिस ने आरोपी समाधान पवार के खिलाफ शिकायत दर्ज की है।
आमच्या गणेशपेठ पोलीस स्टेशनमध्ये 376 ऑब्लिक अशी 376 कलमान्वये एक गुन्हा दाखल झालेला आहे. सदरची पीडित महिला ही राहणारी भंडारा येथील राहणारी, मोहाडी भंडारा परिसरात राहणारी सदर महिला आणि आरोपीचं नाव आहे समाधान रामचंद्र पवार. हा राहणार आहे कामोठे, नवी मुंबई येथील राहणार आहे. या व्यक्तीसोबत ती महिलेचे आणि यांचे स्टार्टिंगला कॉन्टॅक्ट फेसबुकवरून ओळख झाली. फेसबुकवरून त्यांच्या ओळखीचं रूपांतर मैत्रीत झाली आणि मैत्रीनंतर ते नागपूर येथे स्थित असताना नागपूर येथे दोघे एकत्र भेटले. दोघंही मित्र हे आमच्या पोलीस स्टेशन हद्दीतील हॉटेल ओरिएंट CA road या ठिकाणी भेटले आणि त्यांच्यात यातील जी बळीत महिला आहे त्या बळीत महिलेला यातील आरोपी समाधान पवार याने लग्नाचं आमिष दाखवलं. लग्नाचे आमिष दाखवून त्यांच्यावरती अत्याचार केलेत. त्या अन्वये सदर महिलेने भंडारा पोलीस स्टेशन येथे एक कंप्लेन दिली. कंप्लेनच्या आधारावरती 376(2) N भादवी कलम अन्वये गुन्हा दाखल झालेला आहे. सदरची फिर्याद ही 00/2021 अन्वये भंडारा पोलीस स्टेशन येथून आमच्या पोलीस स्टेशन येथे वर्ग झालेली आहे. सदर गुन्ह्याचा तपास माननीय वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक यांच्या आदेशान्वये आमच्याकडे झालेला असून त्या नमूद गुन्ह्याचा तपास आता आम्ही आमच्याकडे घेऊन करत आहोत.
पदोन्नति के आरक्षण के मुद्दे पर भाजपा ने फिर महाविकास आघाड़ी सरकार पर वार किया है। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश महासचिव एडवोकेट धर्मपाल मेश्राम ने राज्य सरकार पर टीका करते हुए पदोन्नति में आरक्षण न दिए जाने का दोष दिया।
हे पुन्हा एकदा सिद्ध झालंय की फुले शाहू आंबेडकरांचं नाव घेऊन सत्तेवर येणाऱ्या या महाराष्ट्र राज्यातल्या महाविकास आघाडी सरकारला SC, ST, SBC, VJNT या संवर्गातील अधिकाऱ्यांना पदोन्नतीतलं आरक्षण द्यायचं नाही. त्याचं कारण असं आहे की 5 ऑक्टोबरला माननीय सर्वोच्च न्यायालयामध्ये हे प्रकरण सुनावणीसाठी ठेवण्यात आलेलं आहे आणि 22 मार्च 2021 ला मुख्य सचिवांच्या अध्यक्षतेखाली महाराष्ट्रातल्या SC, ST, SBC, VJNT अधिकाऱ्यांची माहिती संकलित करून तो डाटा सर्वोच्च न्यायालयामध्ये सादर करायचा होता. या समितीची मुदतवाढ 31 ऑगस्ट पर्यंत करण्यात आली, परंतु याही कालावधीत एकही बैठक दुर्दैवाने या समितीची झालेली नाही. जर यांना या संवर्गातील अधिकाऱ्यांना प्रमोशनमध्ये आरक्षण द्यायचं असेल तरी माहिती संकलित का केली गेली नाही आणि तो डाटा माननीय सर्वोच्च न्यायालयाला का दिला गेला नाही? दुसऱ्या बाजूला कर्नाटक सरकारला याच पद्धतीचे निर्देश माननीय सर्वोच्च न्यायालयाने दिल्यानंतर फक्त 44 दिवसांमध्ये कर्नाटकच्या सरकारने संपूर्ण माहिती माननीय सर्वोच्च न्यायालयामध्ये जमा केली. सर्वोच्च न्यायालयानं कर्नाटकातल्या या सगळ्या पदोन्नतीतलं आरक्षण स्वीकारलेलं आहे. कर्नाटकातल्या प्रमोशन मधलं आरक्षण स्वीकारलं जातं, परंतु महाविकास आघाडीच्या या महाराष्ट्रातल्या सरकारमध्ये ते स्वीकारलं जात नाही. हा दुर्दैवी विलास नाही तर काय? मी भारतीय जनता पक्षाचा प्रदेश सचिव म्हणून या संपूर्ण आघाडी सरकारचा तीव्र शब्दात निषेध करतो, निंदा करतो आणि यांना चेतवू इच्छितो की जर यांनी महाविकास आघाडीच्या या सरकारनं, उद्धव ठाकरेंच्या या सरकारनं या राज्यातल्या मागासवर्गीयांना प्रमोशनमध्ये आरक्षण दिलं नाही तर लक्षात ठेवा, हे फुले शाहू आंबेडकरांच्या विचारांचं काम करणारे लोक तुमच्या सरकारला भविष्यामध्ये सळो की पळो करून सोडतील आणि नाकारल्याशिवाय ठेवणार नाही.
नागपुर रेलवे सुरक्षा बल के 37वें स्थापना दिवस के अवसर पर बुधवार को रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। इस रक्तदान शिविर में अधिकारी और कर्मचारियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लेकर रक्तदान शिविर को कामयाब बनाया। वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयुक्त नागपुर महोदय के मार्गदर्शन के फलस्वरूप 37वें रेलवे सुरक्षा बल स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में GSK blood bank Ramdaspeth Nagpur के तत्वावधान में बुधवार को रक्तदान शिविर का आयोजन नागपुर रेलवे स्टेशन परिसर में किया गया। इस दौरान रेलवे सुरक्षा बल नागपुर मंडल के अधिकारियों व कर्मचारियों तथा रेलवे स्टेशन पर कार्य करने वाले ऑटो चालकों, कुलियों व अधिकृत वेंडरों के द्वारा रक्तदान महादान के लिए बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। परिणाम स्वरूप कुल 75 व्यक्तियों ने मानवता के लिए रक्तदान किया।
आज दिनांक 22/9/2021 को श्रीमान वरिष्ठ मंडल सुरक्षा आयोग के मार्ग निर्देशन में आरपीएफ थाना नागपुर में ब्लड डोनेशन का कैंप रखा गया, जिसमें रेलवे स्टेशन के सभी कर्मचारी, आरपीएफ के सभी कर्मचारी एवं लाइसेंसधारी कुली वेंडर, ऑटो रिक्शा चालकों ने भी हिस्सा लेकर कैंप को सफल बनाया और लगभग 75 लोगों का ब्लड डोनेशन में हिस्सा लिया, जिसके लिए सभी का धन्यवाद किया गया।
अजनी परिसर से लापता हुए एक व्यक्ति की खापा में हत्या किए जाने का सनसनीखेज खुलासा हुआ है। बताया जा रहा है कि पत्नी ने ही सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई। पिछले 5 दिनों से वो लापता था और अजनी थाने में उसके गुमशुदा होने की रिपोर्ट भी दर्ज करवाई गई थी। मंगलवार को खेकरा नाला परिसर में उसकी लाश मिली। इस मामले में 2 आरोपियों को हुड़केश्वर पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
पुलिस ने बताया कि मृतक सरस्वती पैलेस वंजारी नगर निवासी प्रदीप बागड़े हैं। पकड़े गए आरोपियों में पवन विट्ठल चौधरी और सुमित का समावेश है। प्रदीप नरेंद्र नगर परिसर में बिरयानी की दुकान चलाता था। जानकारी के अनुसार विगत 15 सितंबर को प्रदीप अपने घर से निकला था। 16 अगस्त को उसने अपनी पत्नी को फोन लगाया था। केवल 20 सेकंड के इस कॉल में प्रदीप की तरफ से कोई आवाज नहीं आई। इसके बाद प्रदीप का फोन बंद हो गया। परिजनों को चिंता होने लगी और दूसरे दिन अजनी थाने में प्रदीप के लापता होने की शिकायत दर्ज करवाई गई। पुलिस ने प्रदीप के नंबर का टॉवर लोकेशन खंगालना शुरू किया। उसका आखिरी लोकेशन खापा से 135 किलोमीटर दूर वरुण में था। मंगलवार की सुबह खापा पुलिस को जानकारी मिली कि खेकरा नाला परिसर में स्थित एक बड़े से पाइप में लाश पड़ी है। पुलिस मौके पर पहुंची तो लाश सड़ चुकी थी। कुत्तों ने लाश को खींचकर बाहर निकाल दिया था। जेब में पुलिस को ड्राइविंग लाइसेंस मिला, जिससे प्रदीप की पहचान हुई। इसी बीच पवन और सुमीत ने हुड़केश्वर थाने में सरेंडर किया। बताया जाता है कि प्रदीप की पत्नी सीमा ने ही 2,50,000 रुपए में सुपारी देकर उसकी हत्या करवाई है। इस मामले में और भी आरोपियों का समावेश हो सकता है। ग्रामीण पुलिस प्रकरण की जांच में जुटी है।
वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए,
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, 1 degree, 3 job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। शासकीय वैद्यकीय महाविद्यालय व अस्पताल के पेइंग वार्ड में अक्सर वीआईपी लोगों को भर्ती किया जाता है। कोरोना काल में पेइंग वार्ड में डॉक्टरों सहित कुछ नेता भी भर्ती हुए थे, लेकिन मौजूदा पेइंग वार्ड काफी पुराना हो गया है। यही वजह है कि मेडिकल प्रशासन ने हाईटेक पेइंग वार्ड का प्रस्ताव तैयार किया है। इसमें कॉर्पोरेट हॉस्पिटल की तरह super luxury, super VIP room उपलब्ध होंगे। पेइंग वार्ड में भर्ती मरीजों के लिए अलग से डॉक्टरों की टीम लगाई जाएगी।
मेडिकल अस्पताल अगले वर्ष अपनी प्लेटिनम जुबली मनाएगा। हाईटेक पेडिंग वार्ड भी इसी का एक हिस्सा है। पुराने पेडिंग वार्ड के पास ही 6 फ्लोर की नई इमारत बनाई जाएगी। इसमें कुल 60 कमरे उपलब्ध होंगे। सभी कमरों में प्राइवेट अस्पतालों जैसी सुविधा मिलेगी। इनके नाम भी अलग अलग रखे जाएंगे। VIP room, luxury room, super VIP room, इस तरह से नाम दिए जाएंगे। मेडिकल प्रशासन ने नए पेइंग वार्ड के लिए करीब 40 करोड़ रुपए का प्रस्ताव तैयार किया है। पालक मंत्री नितिन राउत ने इसके लिए हर संभव आर्थिक मदद का आश्वासन दिया। मेडिकल के अधिष्ठाता डॉक्टर सुधीर गुप्ता ने बताया कि प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है। इसे प्रशासकीय मान्यता के लिए जिलाधिकारी को सौंपा जाएगा। मान्यता मिलने के बाद वैद्यकीय शिक्षा व अनुसंधान विभाग को भेजा जाएगा। नई इमारत में डॉक्टरों के अलग से कक्ष तैयार किए जाएंगे। वहीं एक प्रयोगशाला भी बनाई जाएगी। पृथक किचन सहित समूची व्यवस्था की पृथक रहेगी। इसके लिए मरीजों से शासकीय दरों में ही शुल्क लिया जाएगा। यदि कोई शासकीय सुविधा का लाभ प्राइवेट अस्पताल की तरह लेना चाहता है तो वह भर्ती हो सकेगा।
बैंकों के लिए चल अचल संपत्ति जब्त करने का काम करने वाले दो भाइयों ने प्लॉट बेचने के नाम पर लोगों को चूना लगाया है। दोनों के षड्यंत्र का भाजपा के पदाधिकारी भी शिकार हुए। बताया जाता है कि 4 लोगों से 1 करोड़ 64 लाख रुपए लेकर आरोपी रकम पचा गए। प्रतापनगर पुलिस ने स्वागत सोसाइटी शंकरनगर निवासी रोहन कुमार सिंह की शिकायत पर मामला दर्ज किया है।
पुलिस ने बताया कि आरोपियों में आदिवासी सोसाइटी झिंगाबाई टाकली निवासी नरेंद्र राजेश वाहने और सत्यम अपार्टमेंट जाफरनगर निवासी विजय उर्फ नीलू राजेश वाहने का समावेश है। प्रकरण में नरेंद्र की पत्नी की भूमिका भी संदेहास्पद बताई जा रही है। आरोपियों की ठगी का शिकार हुए लोगों में भारतीय जनता युवा मोर्चा के शहर अध्यक्ष पारेंद्र पटले, रोजगार सेल के अध्यक्ष कुणाल पडोले और विपिन तेलगोटे का भी समावेश है। जानकारी मिली है कि और भी लोग पुलिस से वाहने बंधु की शिकायत कर सकते हैं। दोनों बैंकों के लिए सीजिंग का काम करते हैं। जो ग्राहक लोन की किस्तें नहीं भर पाते उनकी संपत्ति जब्त करने का काम भी आरोपियों का है। अक्टूबर 2020 में आरोपियों ने रोहन को 4 प्लॉट दिखाए। उन्होंने बताया कि चारों प्लॉट बैंक ऑफ बड़ौदा ने सीज किए हैं, जल्दी उनकी बिक्री की जाएगी। वे चाहे तो बैंक के अधिकारियों से सेटिंग करके कम दाम में प्लॉट मिल सकते हैं। रोहन को प्लॉट पसंद आ गए। आरोपियों ने ऑनलाइन सेल डील करवाने का भी आश्वासन दिया था। इसके लिए रोहन ने आरोपियों के खाते में 72,40,000 रुपए RTGS कर दिए। बाद में रोहन ने बैंक में पूछताछ की। उन्हें पता चला कि आरोपी उन्हें बेवकूफ बना रहे हैं। रोहन ने पुलिस से शिकायत करने की चेतावनी देकर अपनी रकम वापस मांगी। आरोपियों ने 20 लाख रुपए लौटा दिए, लेकिन बाकी रकम देने में टाल मटोल करते रहे। इसी दौरान रोहन को पता चला कि आरोपियों ने जमीन दिलाने के नाम पर पारेंद्र पटले, कुणाल पडोले और विपिन तेलगोटे को भी चूना लगाया है।
कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना चुनाव को लेकर कांग्रेस समर्थित सहकार पैनल की लिस्ट लगभग फाइनल हो गई है। 18 लोगों का चयन सुनील केदार ने कर लिया है। अंतिम क्षणों में केवल एक दो नाम इधर से उधर हो सकते हैं, लेकिन सूची जारी नहीं की जा रही है। अंतिम समय में इन उम्मीदवारों को जानकारी दी जाएगी ताकि दूसरे दल इसका पूर्वानुमान न लगा सके। वहीं और दूसरी ओर भारतीय जनता पार्टी को कैंडिडेट ढूंढने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ रहा है।
उल्लेखनीय है कि कृषि उत्पन्न बाजार समिति कलमना के चुनाव 28 सितंबर को होने वाले हैं। चुनाव में सहकार पैनल से लड़ने वाले इच्छुक उम्मीदवारों को केदार पर पूर्ण भरोसा है। ग्रामीण क्षेत्रों में सहकारी ग्राम पंचायत वर्ग को लेकर ही चर्चाएं ज्यादा हो रही है, लेकिन एक बात आम है कि केदार जो बोलेंगे वह अंतिम होगा। कांग्रेस से चुनाव लड़ने वालों की कमी नहीं है। बताया जाता है कि एक एक पद से 10-10 उम्मीदवार सामने आ रहे हैं, लेकिन सभी ने अपना भरोसा केदार पर जताया है और उनके निर्णय को अंतिम मानकर चलेंगे। वहीं दूसरी ओर बीजेपी को उम्मीदवार चुनने के लिए काफी मशक्कत करनी पड़ रही है। कई कांग्रेस नेताओं पर भी डोरे डाले जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो कुछ कांग्रेसी नेता चुनाव लड़ने के चक्कर में भाजपा में शामिल हो सकते हैं। इसका पूर्वानुमान कांग्रेस पहले लगा चुकी है, इसलिए इसे महत्व नहीं दे रही। बीजेपी के कई विधायक अलग अलग जगहों से उम्मीदवार खोजने का काम कर रहे हैं और फोन कर चुनाव लड़ने के लिए कह रहे हैं। यहाँ पर भी अंतिम क्षणों में ही कुछ स्पष्ट हो सकता है। हिंगना APMC में बंग पैनल को बहुमत मिला था। बंग पैनल ने बीजेपी के कुछ उम्मीदवारों के लिए सीट छोड़ दी थी और बाद में दोनों दलों ने मिल बैठकर चुनाव पूर्ण करा लिया था। कलमना में भी इसी प्रकार की बातों को पुनः दोहराने के भी कयास लगाए जा रहे हैं।
रेमडेसिविर इंजेक्शन की कालाबाजारी के मामले में पकड़े गए आरोपी को अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश पीबी घुगे ने 5 वर्ष कारावास की सजा सुनाई। दोषी करार दिया गया आरोपी समुद्रपुर वर्धा निवासी निखिल बलवंत डहाके बताया गया, जबकि उसके साथी उपलवाड़े निवासी दीपक श्रीराम महोबिया और संजय शिवपाल यादव के खिलाफ आरोप सिद्ध नहीं होने के कारण उन्हें बरी किया गया।
25 अप्रैल 2021 की रात प्रतापनगर के थानेदार दिनकर ठोसरे और उनकी टीम ने निखिल को 30,000 रुपए में रेमडेसिविर इंजेक्शन बेचते रंगे हाथ गिरफ्तार किया था। पकड़े जाने के बाद उसने अपने साथी दीपक और संजय का नाम बताया।
उन दोनों की भी गिरफ्तारी हुई। दीपक और संजय मूलतः बैतूल के रहने वाले हैं। बीएससी नर्सिंग की पढ़ाई करने के बाद दोनों किंग्सवे अस्पताल में काम कर रहे थे, जबकि निखिल भी नर्सिंग की पढ़ाई कर चुका है। पीएसआई एसआई बारगल ने प्रकरण की जांच कर आरोप पत्र दायर किया। विशेष सरकारी वकील ज्योति वजानी अदालत के सामने 21 गवाहों के बयान दर्ज करवाए। अभियोजन पक्ष निखिल के खिलाफ धोखाधड़ी का आरोप सिद्ध करने में कामयाब हुआ। न्यायालय ने उसे दोषी करार देते हुए 5 वर्ष कारावास और 5,000 रुपए जुर्माने की सजा सुनाई। बतौर पैरवी अधिकारी हेड कांस्टेबल किशोर ठाकरे और शेखर गायकवाड़ ने कामकाज संभाला।
विधानसभा चुनाव के दौरान नामांकन पत्र के साथ जोड़े जाने वाले दस्तावेजों में गड़बड़ी और अधूरी जानकारी होने का हवाला देकर विधायक टेकचंद सावरकर का चुनाव रद्द करने की मांग को लेकर सुधाकर हटवार की ओर से हाईकोर्ट में चुनाव याचिका दायर की गई। इस पर लंबी सुनवाई के बाद न्यायाधीश पुष्पा गनेडीवाला ने याचिका के साथ जोड़े गए दस्तावेजों में वैध आंकड़ों और तथ्यों की कमी का हवाला देते हुए याचिका खारिज कर दी।
अदालत ने आदेश में कहा कि याचिकाकर्ता ने सावरकर का नामांकन अवैध रूप से स्वीकार किए जाने का आरोप तो लगाया, लेकिन इस संदर्भ में याचिका के आधार को पुख्ता करने के कोई भी तथ्य प्रस्तुत नहीं किए। इसे देखते हुए प्रतिवादी पक्ष की ओर से इसी स्तर पर याचिका को खारिज करने की मांग की गई है। नामांकन पत्र के साथ दिए गए शपथ पत्र में कई प्रकार की अधूरी जानकारी होने का आरोप तो याचिका में लगाया गया है, किंतु संविधान, प्रतिनिधि कानून या नियम या आदेशों के अनुसार किसका पालन नहीं किया गया, इसे लेकर किसी तरह का खुलासा नहीं किया गया है। प्रतिवादी पक्ष की ओर से याचिका के प्रत्येक मुद्दे का विस्तार से जवाब देते हुए कहा गया कि कानून के अनुसार कार्रवाई करने के लिए कोई भी पुख्ता जानकारी या दस्तावेज तक प्रस्तुत नहीं किए गए हैं। सुनवाई के दौरान भी इसके तथ्य पेश नहीं किए गए। याचिकाकर्ता की ओर से पैरवी कर रहे अधिवक्ता भांगड़े ने कहा कि गलत तरीके से नामांकन पत्र स्वीकृत किए जाने से वास्तविक रूप में चुनाव प्रभावित होने को साबित करना जरूरी नहीं है, जिसके लिए याचिकाकर्ता की ओर से सर्वोच्च न्यायालय द्वारा चुनाव याचिका पर दिए गए कुछ फैसलों का भी हवाला दिया गया। इसका निर्णय केवल सुनवाई के दौरान सबूतों को रिकॉर्ड करते समय अदालत द्वारा किया जा सकता है। संपत्ति के विवरण में देना बैंक का कर्ज बचा होने की जानकारी नहीं दिए जाने का हवाला याचिकाकर्ता की ओर से दिया गया, लेकिन ये जानकारी किस आधार पर गलत है, इसका खुलासा याचिकाकर्ता की ओर से नहीं किया जा रहा। इसी तरह से नामांकन पत्र भी अधूरा होने के कई पुख्ता सबूत या दस्तावेज उपलब्ध नहीं कराए गए हैं।
तो प्राइम टाइम News में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए VKB news के साथ। नमस्कार।